के मानने वाले हैं जो पालने वाला है, हम भी लोगों को पालते हैं, वो देने वाला है हम भी लोगों को देते हैं, वो मदद करने वाला है हम भी लोगों की मदद करते हैं, वो बेसहारों का सहारा बना है हम भी बेसहारों के सहारा बनते हैं, वो नबी जिनको भेजा गया था यतीमों का सहारा बनने के लिए हम भी यतीमों का सहारा बनते हैं। अमल से जाहिर होना चाहिए तो फिर ये कामयाब है। नहीं तो वही रब आज भी है, वही रब हमेशा रहने वाला है। तब उसने जो किया था उनकी मदद मदद की थी फरिश्तों के जरिए से, तुम वैसा करोगे तुम्हारी भी मदद करेगा। तो हम भी अगर फ़ायदेमंद होंगे लोगों के तो हम ये दुनिया में रहेंगे, और अगर हम लोगों को फ़ायदा नहीं पहुंचाएंगे तो फिर अल्लाह हमको भी यहाँ से मिटा देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के कुछ झलकियाँ हम देखते चले आ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तारीख़ में भी मिलती है, हदीस के अंदर भी हमको मिलती है, और वहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सिफ़ात अल्लाह ने कुरान में भी बयान की। वो कई जगह पर अलग अलग कुरान के अंदर हमको मिलती है कि उनकी सिफ़ात के बारे में, उनकी सीरत के बारे में। लेकिन अक्सर लोग कुरान की जो अल्लाह के रसूल की सीरत बयान की उसको उस सीरत में बहुत ही कम सुनने को मिलता है जो कुरान ने बयान की। हालांकि वो जो दूसरी तारीख़ की रिवायत है, हदीस की रिवायतें हैं, उसके अंदर कुछ हो सकता है कि कुछ चीज़ें गलत भी आ गई, लेकिन कुरान वाज़ेह है उसके अंदर जो सबसे बेहतरीन उसके, क्योंकि उसके अंदर एक लफ्ज़ का, एक हर्फ का फ़र्क नहीं है। ये कुरान में अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से सूरह सूरह नंबर तिरानवे आयत नंबर छः में, अलम यजिद का यतीमन फ़हावा, क्या हमने तुमको yateem नहीं पाया और हमने तुमको ठिकाना दिया, यानी तुमको सहारा दिया। हमने देखा तुम yateem थे, भटक रहे थे और हमने तुमको सहारा दिया। yateem पाया यानी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम yateem थे, एक पैदाइशी yateem थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले उनके वालिद का इंतकाल हो गया और कुछ चंद साल बाद उनके वालदा का इंतकाल हो गया। yateem किसको कहते हैं? अब yateem तो आम तौर पर हम ये समझते हैं कि जिसका बाप ना हो तो yateem है, तो वो भी yateem होता है क्योंकि उसका भी सहारा चला गया। लेकिन असल जो है yateem उसको कहा जाता है जो तन्हा हो, अकेला हो और बेसहारा हो, चाहे उसकी उम्र अस्सी साल की हो, वो माशरती yateem है, क्योंकि उसके पास कोई सहारा नहीं और अकेला आदमी है, कोई उसका ना रिश्तेदार है ना दोस्त है, कोई नहीं है जिसको संभाल सके, तो वो बेसहारा हो गया तो उसको बोलते हैं yateem. तो सिर्फ बाप मर जाए जिसका वो yateem नहीं होता, ये भी yateem होता है। वो भी yateem होता है कि उसके वो बच्चा था और बालिग नहीं हुआ और उसके बाप फौत हो गया, तो उसको जब सहारे की ज़रूरत थी वो सहारा उससे निकल गया, तो वो भी yateem, तो उसके लिए उसको भी yateem कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम yateem पैदा हुए और ये भी आपकी तरबियत का हिस्सा है। आपका yateem रखना ये अल्लाह की अल्लाह ने उनकी तरबियत का हिस्सा रखा है, इसलिए वो yateem थे, क्योंकि आपको दुनिया के सारे बेसहारों का सहारा बनना था, इसलिए अल्लाह ने आपको yateem रखा। और आप पर जब पैगाम उतारा गया तो तेरह साल तक तो नमाज़ फ़र्ज़ नहीं हुई, रोज़े फ़र्ज़ नहीं हुए, ज़कात फ़र्ज़ नहीं थी। माल खर्च करने को तो कहा गया था कि माल खर्च करो। अब जो मक्की आयतें, जो छोटी छोटी अम्मा पारे की आयतें देखते, सारी की सारी सब मक्की आयतें हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना जाने से हिजरत से पहले की, उसमें सब में आपको तकरीबन यही बातें मिलेगी, खर्च करने के ताल्लुक से, रिश्तेदारी जोड़ने के ताल्लुक से, सारी ये मिलेगी। फ़राइज़ के अहकामात की उसमें बातें नहीं मिलेगी। यह अल्लाह ने फरमाया सूरह सूरह नंबर उननब्बे आयत नंबर सोलह और से बीस के अंदर कि अल्लाह जब आजमाता है फिर उस पर उसकी रोजी नपी तुली कर देता है। जब आजमाता है तो नपी तुली कर देता है, तो फिर वो बंदा कहता है कि मेरे रब ने मुझे जलील कर दिया। हरगिज़ नहीं, हमने किया, हमने नहीं किया, बल्कि तुम yateem को इज्जत नहीं करते थे, yateem को इज्जत नहीं देते थे और मिस्किन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देते थे। वो तरका सारा समेट कर खा जाते थे और माल से मोहब्बत दिल में जम गई थी। इसकी वजह से ये मुसीबत तुम्हारे पास में आई, तुम्हारी जो है रोज़ी नपी तुली कर दी गई। तो तुम अल्लाह को कह रहे हो कि अल्लाह ने तुमको जलील कर दिया, लेकिन असल वजह क्या थी कि तुमने yateem को इज्जत नहीं दी और मिस्किन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं। खाना खिलाना नहीं, खिलाना तो है लेकिन साथ में तरगीब दिलाना, यानी कि दूसरे को भी उभारना कि तुम भी दो, रिश्तेदारों को, अड़ोस पड़ोस को, दोस्तों को, कि तुमको भी देना चाहिए, उसको बोलते तरगीब दिलाना। और साथ में खुद तो देना ही है, तो असल तरगीब दिलाना है। तो माल से मोहब्बत है, फितरी मोहब्बत इंसान की, तो वो देने में कंजूसी करता है, कोताही करता है, माल देता नहीं। सब कुछ होने के बाद भी नहीं देता, सब कुछ है उसके पास, एक घर नहीं छोड़ के दो घर और बना रखे, फार्म हाउस अलग है, वहाँ पर सब महीने दो महीने में जाते हैं, एक घर अलग बना रखा है, सब संडे को जानते हैं।
एक एक बाज़ार में है, एक दूर बना रखा ताकि बच्चे को संडे के लिए जाते हैं, ताकि बच्चे वहाँ पर खेलते रहें, ट्रैफिक नहीं होता, वो भी ले रखा है। एक ऐसी खाली छोड़ रखा है, कभी मेहमान आ जाए कुछ हो तो उसके लिए, वो भी ले रखा है। ज़मीनें और एक्स्ट्रा ले रखी है, कारें एक नहीं दो दो तीन तीन ले रखी है, सब लिया हुआ है। और जिसको ज़रूरत है तो उसने हेलीकॉप्टर भी ले रखा है। लेकिन फिर भी क्या है कि उस माल से उसको सुकून नहीं है, इतना होने के बाद में भी सुकून नहीं है। और वो सुकून क्यों नहीं है? उस माल की कमी नहीं है, उसकी सात पुश्ते खा लेंगे तो भी ख़त्म नहीं होने वाला इतना माल है। लेकिन सुकून इसलिए नहीं मिल रहा उसको कि दूसरा आगे नहीं निकल जाए, दूसरा कैसे चला जाए, इसलिए वो भी लगा हुआ कमाने के लिए। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, सूरह जारिया सूरह नंबर इक्यावन आयत नंबर उन्नीस में फरमाया कि वफ़ी अम्वालिहिम हक्कुन लिसाइली वल महरूम, और उनके मालों में मांगने वालों और मोहताजों का हक रखा है। यानी जिसके भी अल्लाह ने मा, माल दिया है तो उनको मोहताजों का हक अल्लाह ने रख कर भेजा। अब यह है कि हक रखा तो खुद जाने के उसके हक है गरीब, उसके पास जो माल है उसमें गरीबों का हिस्सा है तो वो उसको दे, लेकिन लोग देते नहीं। हाँ, किसी ने बताया तो दे दिया कि भाई यहाँ पर देना चाहिए आपको, ये मिस्कीन है, गरीब, इसको दे दो, ये मजबूर है, इसको दे दो। खुद कुछ नहीं करते, अगर देते भी है तो एहसान जता कर, और एहसान इसमें जताया ही नहीं जा सकता क्योंकि ये तो उसका हक था, अल्लाह ने खुद कह दिया कि हमने उनका हक रखा है, तो आपने आपकी वजह से आप नहीं दे रहे, ये अल्लाह ने हक रखा है इसलिए दे रहे। तो उसके अंदर एहसान जता के उसको ख़राब नहीं करना, और वो देना ही था, नहीं तो फिर वो पूछने का सबब बनेगा आखिरत के अंदर अगर नहीं दिया गया। इस तरह अल्लाह ने यहाँ फरमाया सूरह नंबर नब्बे आयत नंबर बारह से पंद्रह के अंदर, आपको क्या मालूम है कि वो घाटी क्या है जो घाटी आपने पार ही नहीं की? कौन सी घाटी? कि गर्दन छुड़ाने में, गुलामों को छुड़ाने के अंदर। अब गर्दन, अब ये कि गुलाम तो अभी नहीं है, लेकिन अब वो कर्जदारों को छुड़ाने के लिए, जो बेकसूर लोग बंद हो गए उनको छुड़ाने के लिए, उसके लिए भी माल खर्च करना। और ये घाटी है, ये घाटी, और जानते हैं कि वाकई में घाटी, आज कोई भी इसके लिए काम नहीं करता। मुसलमान गरीब को फिर भी दे देते, फ़कीर को दे देते, लेकिन इनके लिए कोई कुछ नहीं करता। जो कुछ कर रहे हैं वो गैर मुस्लिम कर रहे हैं, मुसलमान तो इसमें कुछ भी नहीं कर रहे। और भूख के दिन खाना खिलाना, वो किसी गरीब yateem को, यानी भूख के दिन खाना खिलाना, यानी भूखा हो उस दिन। हो सकता है कि कोई आदमी आपसे बार बार मांगता हो, आदत है उसकी, रोज़ मांगता है, लेकिन आप उसको मना मना नहीं कर सकते, है आपके पास तो देना पड़ेगा। हो सकता है कि वो आपको ये तो रोज़ ही आ जाता है, वहाँ से भी लेता वहाँ से भी लेता है, हो सकता है कि उस दिन आया और किसी ने नहीं दिया हो और भूखा रह गया।
कि भूख के दिन खाना खिलाना वो असल है। वो करीबी yateem को, करीबी हो या तो रिश्तेदार हो सकता है, पड़ोसी हो सकता है, दोस्त की औलाद हो सकती, कोई भी हो सकता है, जो भी करीब है उसको। और यही आयतें सारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तेरह साल तक मक्का में यही आयतें आती रही, ना कोई नमाज की, ना कोई रोज़े की, ना कोई दूसरे कोई फ़राइज़, यही आयतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में आती रही कि तुम जो है सहारा बनो, उन यतीमों का तुम सहारा बनो, क्योंकि आप खुद yateem थे। या फरमाया सूरह माऊन सूरह नंबर एक सौ सात आयत नंबर एक और दो में फरमाया कि अराइतल लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल लज़ी यदुल yateem, क्या तुमने उसे देखा है जो दीन को झुटलाता है? अब दीन को झुटलाने वाले हम किसको कहेंगे कि काफिर झुटलाता है, मना करता है, दीन को नहीं मानता। तो वो यहाँ अल्लाह ने कहा कि क्या तुमने देखा जो दीन को झुटलाता है वो तो वो कौन है कि वो वो है जो yateem को धक्के देता है, या yateem को लोग धक्के दे रहे हैं उसके लिए बंदोबस्त नहीं करता, वो बेचारा इधर उधर भटक रहा है। तो ये झुटलाना है दीन को, ये दीन को झुटलाना है। तो जिनको बेसहारा को सहारा बनना था, लोगों को तरगीब दिलाना थी, अल्लाह ने उनको yateem कर दिया ताकि उनके अंदर उन यतीमों का दर्द पैदा हो जाए, ताकि उन यतीमों का वो सहारा बने और बने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही यतीमों का सहारा बने। और उसवा हसना है, तो ये उसवा हसना उनका किरदार का है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक का है। अब वो छोड़कर लोग क्या क्या गिनाते हैं, जब वो दूसरी चीज़ तो ज़ाहिरी पे लोग उस पर जाते हैं कि असल तो उसवा हसना ये गिनाना चाहिए कि देखो तुम इसकी इत्तिबा करो। अब उसको छोड़कर लोग उन चीज़ों पर चले जाते हैं कि भाई तुम सबसे पहले तो दिन में आकर दाढ़ी रखो, तुम लिबास ऐसा ये करो, तुम फलां ये करो, वो करो। असल किरदार तो ये था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शुरू में अहकामात आए, गरीबों की मदद करना, मिस्किन को खाने खिलाना, ये किरदार। तो ये किरदार उसवा हसना नहीं बनाया जाता, दूसरी चीज़ों को उसवा हसना बनाया जा रहा है। इधर आगे फरमाया कि उन नमाजियों के लिए खराबी है जो नमाज़ों के मकसद से गाफिल है। मकसद से गाफिल है यानी कि मकसद से कैसे गाफिल है कि यहाँ तुमको मस्जिद में जमा किया गया था, पांच वक्त तुम मस्जिद में आते हो, जुम्मे के दिन तुम जमा होते हो सारे लोग, तो ये मकसद के लिए तुमको जमा करवाया था कि तुम कंधे से कंधा मिलाकर यहाँ पर खड़े हो ताकि यहाँ इकट्ठा हो तो एक दूसरे के हालात मालूम कर सको कि तुम्हारे भाई के क्या हालात हैं। जब उनके साथ बैठोगे मिलोगे तो तुमको मालूम पड़ेगा कि इसी तंगी में तो नहीं है, कुछ मुसीबत तो नहीं है, बीमार तो नहीं है। तो इसलिए भी था। एक तो वो मकसद है कि जमात से नमाज़ पढ़ना यानी कि उसका सवाब मिलेगा ज़्यादा सत्ताईस गुना। दूसरा ये था कि तुम जब इकट्ठे हो तो एक दूसरे को जानो, एक दूसरे के हालात से वाकिफ़ रहो, ताकि किसी कोई मुसीबत परेशानी है तो वो उस परेशानी को उसको हल करे। तो इसलिए तुमको मिलाया गया था ताकि कोई भलाई का निज़ाम बनाओ। जब तुम आई गए हो तो कोई निज़ाम कायम करो, ज़कात इकट्ठी करने का, बीमारियों के इलाज करवाने का, दवाई देने का, लोगों को, लोगों की इसलाह करने का।
सलाह मशवरा करने का, लोगों की परेशानियाँ दूर करने का, ये कुछ निज़ाम तुम कायम करो। इसलिए भी है नमाज, इसलिए नहीं कि सिर्फ अपनी अपनी पढ़कर आप चले जाए, नमाज इसलिए ताकि वहाँ से आप इकट्ठे हो रहे हैं तो कुछ मनसूबाबंदी करो, कुछ नए प्रोग्राम बनाओ, दीन की दावत के लिए कुछ काम करो। तो ये निज़ाम के लिए भी तुमको इकट्ठा किया गया। और किसी yateem बेसहारा पर कहर मत बरसाना, ये भी कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि yateem और बेसहारा पर कहर मत बरसाना। तो हमारे यहाँ तो ये होता है कि बेसहारा और माजूर और ज़हनी जो मरीज होते हैं, बच्चे हो बड़े हो या जिससे भी हो, तो उनको लोग बल्कि यहाँ तो अल्लाह ने कहा है कि उनको तुम ज़रा भी कहर मत बरसाना, कुछ कहना मत उनको। लेकिन लोग यहाँ पर मुसलमान मोहल्ले के अंदर बल्कि ज़्यादा, गैर मुस्लिम में तो फिर भी कम होता है, मुसलमान में करेंगे कि कोई बच्चा है, कोई बड़ा है जो माजूर है दिमाग से, ये मंदबुद्धि जिसको हम कहते हैं वो है, तो उसको तो लोग छेड़ते हैं, तकलीफ देते हैं, उसको चेकाते हैं, और फिर वो चिल्लाता है तो लोगों को मज़ा आता है। बूढ़ों को परेशान करते हैं जो मजबूर हैं, तो ये वो करते हैं। अब अल्लाह के यहाँ देर नहीं है कि तुम ऐसे लोगों को परेशान करो जो बेचारे पहले से ही माजूर हैं, जो लंगड़े हैं, जो अपाहिज हैं, जो मजबूर है। तो अल्लाह के यहाँ देर नहीं है, फ़ौरन अजाब दे सकता है वो। हो सकता है कि तुमको फालिस मार जाए क्योंकि इतना बड़ा गुनाह कर रहे हो तुम। तो मजबूर लोगों को, yateem लोगों को तुम परेशान कर रहे हो, जिनको अल्लाह ने ज़हन नहीं दिया उनको तुम छेड़ रहे हो, उनको जो है चिखवा रहे हो। तो ये हो सकता है कि अल्लाह अजाब भेजो, नहीं भी अगर दुनिया में आया तो आखिरत के अंदर फिर बहुत बुरी सज़ा है, जो बिला वजह लोगों को परेशान करते, सीधे साधे लोगों को। और फिर ये भी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन मजबूर के और जो गरीब है और जो दुखी है और उसके और अल्लाह के बीच में कोई आड़ ही नहीं है, वो जैसे ही बोलेगा अल्लाह पकड़ लेगा, सीधी दुआ उनकी कबूल होती है। तो डरना चाहिए ऐसे लोगों को, बल्कि जो जानते हैं दूसरा कर रहा तो रोका भी जाना चाहिए कि भाई तुम परेशान मत करो इनको। तो ये भी हमारा काम है कि रोके, दूसरों को भी ना करने दें कि आप तंगदस्त, हमने आपको तंगदस्त पाया और हमने आपको गनी कर दिया। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कि हमने आपको तंगदस्त पाया और आपको हमने गनी कर दिया। अब गनी किसको कहा जाता है? गनी हम सम, समझते हैं कि मालदार, जिसके पास माल हो वो गनी है। गनी मालदार को नहीं कहते, अक्सर तो हम यही समझते हैं, बल्कि जो सारी ज़रूरतों से पाक हो गया हो, कोई ज़रूरत उसके पास नहीं बची, वो गनी है, उसको गनी कहा जाता है। कोई तमन्ना ही नहीं, बेनियाज हर चीज़ से, तो गनी। जैसे अल्लाह बेनियाज है तो वो गनी है, वो अल्लाह की सिफत है कि वो गनी है, यानी कि उसको कि अब मालदार है अल्लाह, वो अब वो जब भी बताई जाती है सिफत कि अल्लाह तो गनी है, तो हम समझते हैं कि अल्लाह बहुत मालदार है, मतलब अल्लाह को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
माल रख के वो क्या करेगा, उसको माल की ज़रूरत ही नहीं, सारा तो उसका इख्तियार है, और ना वो तो खाता है ना पीता है, तो माल का करेगा क्या, ना सोता है, ना उसको नींद आती है ना ऊँघ आती है, तो वो माल का वो क्या करेगा। तो गनी यानी कि उसको किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं, नीड ही नहीं, बेनियाज, हर चीज़ से बेनियाज, उसको कहते हैं कि ये गनी हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से फरमाए कि तुमने तुमको देखा कि तुम तंग दस्त थे, हमने तुमको गनी कर दिया। गनी कैसे कर दिया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत खदीजा से हुआ और वो एक मालदार औरत थी, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारा माल उन्होंने दे दिया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका सारा माल जो था वो नबूवत आने से पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा माल गरीबों में बांट दिया, कुछ भी नहीं बचा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इसलिए तो आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो सब देने के बाद में जितना था सारा, जब तक उनके पास में था तो वो बढ़ रहा था माल, तिजारत जा रहे थे लोग काफिले उनका माल ले लेके, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा पूरा माल दे दिए। तो उन्होंने सिर्फ गरीबों की मदद करने के लिए मजबूरों को सब पूरा माल बांट दिया, सब कुर्बान कर दिया पूरा माल। और खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी उनको पूरा माल उन पर उन पर कुर्बान कर दिया और कभी नहीं कहा, कोई शिकायत नहीं की कि तुमने मेरे माल को कहाँ पर खर्च कर दिया। चाहे कह सकती थी माल उन्हीं का था, लेकिन नहीं कहा, ये उनकी भी कुर्बानी थी। और इतनी फिर उसमें हालत हो गई कि उसके बाद हमको मिलता है कि वो गारे हीरा जाते हैं तो फिर वो कुछ वो खाने का नहीं रहता था, तो फिर वो लेकर चल चले जाते थे। तो ये तो सारा उन्होंने नबूवत से पहले ही उन्होंने जितना माल था वो सारा उन्होंने खर्च कर दिया। और उसके बाद में ये भी हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन साल के लिए कैद कर दिया गया, जिस वजह जेल तो नहीं थी वो, लेकिन ये है कि एक हाथे के अंदर उनको बंद कर दिया। दो कबीले थे उसके अंदर, बनु हाशिम का और बनु अबी तालिब का, शोबा अबी तालिब जिसको कहा जाता है, उनको कैद कर दिया गया। वहाँ रह गए, कैद हो गए, तीन साल तक वहाँ पर रहे। वहाँ कुछ खाने को नहीं था और उसमें मिलता है कि उन्होंने पत्ते खाए और छाले खाए पेड़ों की, चमड़ों को उबाल के खाया उन्होंने, कि कुछ भी नहीं था। और बाहर से किसी को खाना अंदर ले जाने भी नहीं दिया जाता, कोई भी नहीं जा सकता था। और उसके अंदर हज़रत खदीजा रजी रजी अल्लाह अन्हा ये भी थी, हालांकि ये बनु हसद से थी, ये चाहती तो बाहर रह सकती थी क्योंकि आज़ाद थी, वो दो कबीले पर बैन लगाया था उन्होंने, लेकिन ये भी फिर उसके साथ तीन साल तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में वहीं पर रही। अल्लाह के रसूल के चचा भी उनके साथ में थे। तो ये है कि गनी इनको यहाँ कहा था कि गनी कर दिया, और हालांकि ये गनी है, अल्लाह के रसूल फिर भी गनी है, तो माल से मतलब नहीं उसका कि अल्लाह के रसूल गनी है। उनके कपड़ों पर पेबंद लगे हुए, जब अल्लाह के रसूल की वफ़ात हुई तो उनके कपड़ों पर पेबंद लगे हुए थे कई जगह पर, हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वो ज़माना आ चुका था जब मदीना के अंदर एक आदमी नहीं था, लोग ज़कात लेके घूमते थे कि कोई ज़कात ले ले, गरीब ही नहीं था। बैतुल माल के अंदर पूरे खजाने भरे हुए थे, कोई लेने वाला ही नहीं था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से के पास में कोई आता था जब माल लेने के लिए, ज़कात लेने के लिए, कुछ लेने के लिए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ये नहीं गिन के नहीं देते थे, बल्कि कई रिवायतों मिलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक चचा थे, वो लेने आए एक बार माल, तो वो लेने आए तो उनसे उन्होंने कहा कि कितना, बोले जितना तुमसे तुक सकता है ले जाओ, जितना उठा सकते हो इतना ले जाओ। तो उनसे तुक नहीं रहे, इतना सारा तोक के ले गए वो। तो अल्लाह के रसूल उनको देख कर फिर कहा था कि इंसान कितना लालची है कि उससे तुक नहीं रहा फिर भी वो तोक के ले जा रहा है इतना सारा। तो इतना था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, लेकिन फिर भी अल्लाह के रसूल अल्लाह के रसूल वसल्लम भी बांटते थे, बांटने वाले वो सब उनके पास में था, माल बहुत था, लेकिन फिर भी मदीना के अंदर एक घर था जिसके अंदर रोज फाके होते थे। इतना सब होने के बाद में वो था अल्लाह के रसूल वसल्लम का घर। और चिराग जलाने के लिए कई बार रिवायत तो मिलता है कि अल्लाह के रसूल वसल्लम चिराग रोशनी नहीं होती तो चिराग जलाने के लिए वो तेल उधार लाना पड़ता था कई बार कि अभी तो लेकर आओ, ज़रूरत है, मेहमान आगे उजाला करना है तो चिराग नहीं है घर के अंदर। तो अल्लाह के रसूल वसल्लम इस चीज़ से गनी थे कि किसी चीज़ की उनको ज़रूरत ही नहीं थी, ना लिबास की उनको ज़रूरत है, ना उनको कोई खाने की ज़रूरत है, सब है, चाहे तो ले सकते थे लेकिन कुछ भी नहीं लिया, हर ज़रूरत से पाक हो गए। तो वो गनी थे, इसलिए कहा कि आपको गनी कर दिया, आपकी ज़रूरतों से ही पाक कर दिया, किसी चीज़ को आपको ज़रूरत नहीं और उसकी कोई गम नहीं, कोई तकलीफ़ नहीं, इसको बोलते गनी होना। लेकिन हमारी ज़रूरतें तो ख़त्म नहीं होती इंसान की, हम तो कहते हैं कि हम उनके उम्मती हैं, लेकिन हमारी ज़रूरतें कपड़े अलमारियों के अंदर भरी पड़ी हैं, कपड़े से कपड़े भरे पड़े, जूते कई जोड़ते जूते चप्पलें कई जोड़ियाँ पड़ी, ढेर लगा रखा है और इस्तेमाल नहीं हो रहे, सालों से ऐसे ही पड़े। अब ऐसे ही पड़े तो दे दो। मैंने आपको बताया भी था कि साल भर अगर आपने उसको रख दिया तो गुनाह है, फिर वो आपका अगर इस्तेमाल नहीं हो रही कोई चीज़ और आपने एक साल से रखी हुई नहीं उसने पहना, चाहे वो जूता हो, चाहे चप्पल हो, चाहे कपड़े हो, इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, साल भर से रखा हुआ है तो गुनाह के सबब हो सकता है। आप उसको दे दें इससे पहले कि वो ख़राब हो जाए, लेकिन दे देंगे नेकी नहीं मिलेगी। देना तो है, नहीं दोगे तो गुनाह, लेकिन देने के बाद में नेकी नहीं मिलेगी, क्योंकि नेकी तो तब मिलती है जब अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि नेकी तो तब होगी कि तुम अपनी पसंदीदा चीज़ खर्च करो अल्लाह की राह के अंदर, तब नेकी है। वो तो एक्स्ट्रा है, आप खुद इस्तेमाल नहीं करते, पड़ा था आपने दे दिया और नहीं देंगे तो गुनहगार। तो नेकी तो उस पर मिलेगी जो अपनी पसंदीदा चीज़ खर्च करे। तो अपनी ज़रूरत को कम कर लो, ज़रूरत को कम कर लो मतलब क्या, काम करना बंद कर दे, फिर दुकान है तो छोटी कर दो दुकान, क्यों शोरूम खोल रखा, वो मतलब नहीं, काम तो करना है, कमाना है, तभी तो अल्लाह के राह में, अल्लाह की राह में खर्च भी तो करना है, गरीबों को देना भी तो है, तो कमाना है लेकिन अपनी ज़रूरतें कम करना है ताकि अल्लाह की राह में ज़्यादा खर्च हो, ये ये करना है, तो फिर आप गनी होंगे। इसको कहा जाएगा गनी कि अपनी ज़रूरत को कम कर लिया, लिमिटेड कर लिया, कमा रहे ज़्यादा ताकि अल्लाह के राह में खर्च हो, तो वो फिर आदमी गनी है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखिए दुआ कैसे सिखलाई, अल्लाहुम्मा मकफ़ीनी बि हलालिक व हरामिक वगनिनी बि फज़लिक अम्मन सिवा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ, जो दुआ के साथ अभी ये भी याद, बात याद रखें हमेशा कि दुआ के साथ कोशिश ज़रूरी है, सिर्फ दुआ से कभी भी कुछ नहीं होगा। जिस भी चीज़ के लिए आप कोशिश करेंगे साथ में और फिर दुआ करेंगे, कोशिश के साथ दुआ है, खाली दुआ से कुछ नहीं मिलेगा। और हमारे यही होता, खाली तो लोग कहते नहीं दुआ में याद रखना, दुआ में याद रखना, तो हमारे दादा बीमार है, दुआ में उनके लिए दुआ कर देना, तो अस्पताल ले जाओ, नहीं अस्पताल नहीं, दुआ से काम चल रहा, ठीक हो जाएंगे, तो फिर थोड़ी ठीक होंगी क्या, पहले तो अस्पताल ले जाओ, अपनी कोशिशें करो, दवाई दिलाओ, फिर दुआ करेंगे साथ में, ये है। तो दुआ के साथ कोशिश हमेशा होनी चाहिए। तो ये यहाँ पर दुआ फरमाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह मेरे लिए हराम से बचा के हलाल काफ़ी कर दे। ये काई की दुआ है, ये कर्जदारों के कर्ज उतारने के लिए। इसको अगर कसरत से पड़ेगा तो कितना बड़ा भी कर्ज उतर जाएगा उसको, लेकिन छोड़ नहीं दे कि यार एक साल से पढ़ रहा हूँ, कर्जा तो इतना का इतना और बढ़ता जा रहा। कंटिन्यूस पढ़ता रहे, अल्लाह पे तवक्कुल करके, यकीन करके, अल्लाह के रसूल ने फरमाया तो होगा ही, कुछ देर लगेगी उसके अंदर लेकिन होगा। तो इसका तर्जुमा है मेरे लिए हराम से बचा के हलाल काफ़ी कर दे और काफ़ी हो जा। काफ़ी होना ही गनी होता है, अल्लाह काफ़ी हो गया तो गनी हो गया, वही गनी होता है। लेकिन यह फिर अल्लाह यहाँ फरमाया कि मुझे अपने फजल से गनी कर दे। अब गनी कर दे मतलब ये नहीं कि बहुत सारी दौलत आ जाए। तो अब ये दुआ अजीब है, है काहे की है, कर्जदारों के कर्ज उतारने के लिए। लेकिन इसके अंदर कर्ज के वर्ड ही नहीं है कि अल्लाह मेरा कर्ज उतार दे, मुझे कर्ज से निजात दे निजात दे दे, वो है ही नहीं। इसमें तो ये फरमाया गया है कि अल्लाह मेरे लिए हराम से बच के हलाल मेरे लिए काफ़ी हो जाए और जो है अपने फजल से मुझे गनी कर दे। कर्ज की तो बात ही नहीं हो रही है, जब अल्लाह गनी कर देगा उसके फजले से तो कर्ज तो बचेगा ही नहीं। तो कसरत से ये पढ़िए दुआ, जिसको कर्ज है तो उसका कर्ज इंशाअल्लाह जो है वो होगा। और ये अंबिया अलैहिस्सलाम की जो दुआ होती थी अजीब होती थी, इसमें वो मीनिंग नहीं होती थी लेकिन उसके लिए दुआ होती थी, नहीं दुआ है। तो ये क्या है कि ज़रूरतें ख़त्म हो जाएंगी फिर। और ये है कि फिर आगे ये फरमाया कि कि अम्मन सिवा, कि तेरे सिवा सबकी मोहताजी को ख़त्म कर दे, कि सिर्फ तेरा मोहताज रहूँ, किसी दुनिया में किसी का मोहताज नहीं रहूँ।
और जब ये दुआ करेगा तो फिर अल्लाह उस बंदे से खुश होगा कि सिर्फ मुझसे मांग रहा है, किसी के मोहताज नहीं, तो वो वाकई में आपको किसी का मोहताज नहीं रखेगा। तो फिर तुम क्या करना कि तुम्हें तुम्हारे तुम गनी हो तो तुम्हारे पास वो कोई साइल आए तो वो मांगे तो फिर उनको झिड़कना मत। मांगने वाला तुम्हारे पास में आए तो झिड़कना मत। अब ज़रूरी ये ऐसा नहीं कि देना ज़रूरी है, आपके पास नहीं है तो देंगे कहाँ से, आपके पास खुद के पास नहीं है तो आप देंगे कहाँ से। लेकिन बात ये बताई गई कि झिड़कना नहीं है उसको, देना नहीं देना वो अलग चीज़ है, लेकिन जिसको आपको झिड़कना नहीं, मना नहीं करना है, चाहे उसके बारे में आपको सब मालूम हो। क्योंकि कोई कोई भिखारी आते हैं, मांगने वाला आया, सवाल करने वाला, अब सबको मालूम है, पूरे मोहल्ले वाले कहते हैं इसको मत दिया करो, ये शराब पीता है, इसमें है, नशे करता है, इसको मत दो। लेकिन ये है, हो सकता है कि बुरा आदमी है, लेकिन हो सकता है कि जब आपसे मांगा वाकई में उसी दिन भूखा हो। पहले वो साल भर से मांग रहा था, दो साल से मांग रहा था, वो नशा करता वो शराब पीता हो आपके पैसे ले जाकर, लेकिन हो सकता है कि उस दिन जब आपसे मांगा वाकई में भूखा हो, और उस दिन आप फिर उस दिन आपने मना कर दिया, उसको झिड़क दिया, तो झिड़कना नहीं है, नहीं तो फिर आप गुनाहगार हो जाएंगे। ये मना किया अल्लाह ने कुरान के अंदर। नहीं देना है तो अखलाक के साथ उससे माफ़ी मांग ले कि नहीं है बाबा माफ़ करें, तो ये होना चाहिए। तो अल्लाह गनी है, तुम सब फ़कीर हो। गनी तो सिर्फ अल्लाह ही है, बाकी सब फ़कीर है दुनिया के अंदर जितने भी है। और किस और सब फ़कीर ही है, क्योंकि कोई हर आदमी किसी से नहीं किसी से मांग रहा है, सब फ़कीर है। नौकरी वाला सरकार से मांग रहा है, दुकानदार गिराक से मांग रहा है, सारे फ़कीर है जितने सारे के सारे। और अल्लाह ही गनी है। और फ़कीर उसे कहते हैं जो ज़रूरतमंद हो। हम फ़कीर का भी मतलब ये समझते हैं अलग ही, जो मांगने वाले आ रहा है ये उसको फटे हाल को हम फ़कीर समझते हैं। फ़कीर उसको कहा जाता है ज़रूरतमंद, ज़रूरतमंद को फ़कीर कहा जाता है। और फ़कीर फ़कीर को झिड़क दे, वो खुद फ़कीर है और वो फ़कीर उसके पास मांगने आ रहा है, वो अगर किसी खुद से नहीं मांगता तो अल्लाह से तो मांगता है, तो फ़कीर ही हो। अब फ़कीर के पास फ़कीर आया और उसको झिड़क दे तो वो उसको झिड़के ना, तो फिर उस फिर अगर ये अल्लाह नाराज़ होगा, फिर वो क्या करेगा, तुमने अगर उसको झिड़का और फिर तुम जाओगे तो सही अल्लाह के पास मांगने, तो अल्लाह तुमको भी झिड़क देगा। तो झिड़को मत। नहीं देना है तो मना करने के बहुत सारे तरीके, माफ़ी मांग ले आप उससे कि भाई नहीं ये कहते, लेकिन ये है कि झिड़के नहीं, ये मना कर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी को खाली हाथ नहीं लौटाया। चाहे आपके पास में आधी खजूर हो तो एक खजूर हो तो आधी दूसरों को दे दिया आपने, मांगने वाले को कभी खाली हाथ नहीं लौटाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको बोलते हैं गनी होना। गनी हम समझते हैं कि मालदार है तो गनी है, तो ये इसको कहते हैं गनी होना कि ज़रूरत ही नहीं उनको, वो आ गया तो वो ही दे दिया पूरा, जिसने जो मांगा वो दिया, खुद के हिस्से में से दे दिया, अपने खाने में से दे दिया। लिबास, एक बार एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ने लिबास दिया और अल्लाह के रसूल साहबा ने अल्लाह के रसूल ने तारीफ़ भी की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इसमें खूबसूरत लग रहे हैं, अच्छा एक लिबास उनको तोहफे में दिया गया। और एक उसी वक्त जैसे ही उन्होंने पहना और एक साहबी आ गए, वो भी गुलाम थे, गुलाम के बेटे थे, और आगे अल्लाह के रसूल मुझे दे दो, अल्लाह के रसूल फ़ौरन उतार के दे दिया। तो अल्लाह के रसूल मना ही नहीं किया कभी किसी चीज़, हर चीज़ जो मांगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दे दिया। तो जो भी अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला वो भी पूरा करा, तो हर चीज़ को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। तो जो भी हुक्म आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इम्प्लीमेंट करके भी बताया है। जैसे पहली वही आई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में, ये सूरह इकरा सूरा नंबर छियानवे आयत नंबर एक, इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक, कि अपने रब के नाम से पढ़ जिसने तुमको पैदा किया, अपने रब के नाम से पढ़ो जिसने तुमको पैदा किया। रब किसको कहते हैं? पालने वाले को, परवरिश करने वाले को, तरक्की दिलाने वाले को, उसको कहते हैं देने वाला जो है। खलकल इंसान मिन अलक, और तुम्हें हकीर चीज़ से पैदा किया जो तुम्हारी माँ के रहम के अंदर चिमटी हुई थी। इकरा व रब्बुकल अकरम, कि तुम्हारा रब इससे सबसे बढ़कर करम करने वाला है। अल्लज़ी अल्लामा बिल कलम, जिसने कलम के जरिए तुमको इल्म दिया, इल्म सिखाया। तो इल्म सिर्फ पढ़ना नहीं होता है, हम ये समझते हैं कि इल्म सिर्फ पढ़ना होता है, पढ़ने को कहा जाता है। इल्म उसको कहता है, कहा जाता है कि जब तक वो रिकॉर्ड ना हो इल्म नहीं है, या तो लिखा नहीं जाए, उसको लिख लिया जाए तब जाके उसको इल्म कहा जाता है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म को कैद करो लिख कर, कलम के जरिए से लिख कर कैद करना है, तो उसको इल्म कहा जाता है। सिर्फ पढ़ने को इल्म नहीं कहा जाता कि पढ़ लिया। अब पहले ये था कि कलम थे, लकड़ी के कलम आते थे, उसको स्याही में डुबा डुबा के उसके लिखते थे, उससे उसको रिकॉर्ड सेव करते थे। उसके बाद पेन आ गए, फाउंटेन पेन, फिर रिफिल वाले पेन आ गए, उससे करते थे। अब आज के दौर के अंदर भी रिकॉर्ड करना है, अब क्या आ गया, अब कीबोर्ड आ गया, कंप्यूटर, मोबाइल आ गया, ऐप्स आ गए, ये भी रिकॉर्ड की चीज़ें, तो इसको रिकॉर्ड करना है, तो ये सब उसके जरिए ये इस्तेमाल करो। अब ये देखिए सब पहले से ही इस्लाम अपडेट है, किसी चीज़ से रोकता नहीं है, किसी में भी रिकॉर्ड करो, ये रिकॉर्ड करना है। अल्लमल इंसान मालम यालम, फिर इंसान को वो इल्म दिया जो जानता ना था। इल्म कलम से कैद करना है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही हुक्म कि ऐसा, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आया तो उन पर नाजिल हुई ये पांच आया, और इस पर फिर उन्होंने जिस तरह हर चीज़ पर अल्लाह का जो हुक्म है उस पर अमल किया, अल्लाह के रसूल ने इस पर भी अमल किया। और इस पर अमल कैसे किया कि जब पहली जंग हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब अल्लाह ने कहा हमने तुमको इल्म सिखाया और इल्म पढ़ो अपने रब के नाम से और इल्म को कैद भी करो, पढ़ने लिखने की बात आई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहली जंग हुई और जब कैदी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में आ गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको छोड़ने के बदले कि तुम फिदिया दो, माल दो, उन्होंने कहा माल नहीं है जिसके पास, तो वो हमारे यहाँ के दस दस लोगों को पढ़ना लिखना सिखा दे।
तो उसके लिए आ जाती। यानी अल्लाह का हुक्म आ रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं फ़ौरन। तो ये जब जैसे ही मौका मिला तो उन्होंने इस तरह के आज़ाद कर दिया लोगों को सिर्फ इल्म सिखाने का। उन्होंने कोई कुरान हदीस तो सिखाई नहीं होगी, वो तो खुद लड़ने आए थे, सब मुशरिक थे। तो उनसे कि ताकि ये पढ़ना लिखना सीख जाए, तो उन्होंने अरबी सिखाई होगी, तो उनको पढ़ना लिखना सिखाया होगा, तो ये सिखाया। और ये उसके बाद में हुआ भी कि हमारे असलाफ ने जब अल्लाह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये अमल लिया, ये हुक्म लिया, और उसके बाद में तकरीबन तीन सौ साल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में दुनिया में कोई ऐसा साइंटिस्ट नहीं था जो मुसलमान ना हो, सब मुसलमान थे। एक सौ बत्तीस साइंटिस्ट हमको आज मिलते हैं रिकॉर्ड के अंदर कि एक सौ बत्तीस साइंटिस्ट थे, जिसमें से एक सौ इक्कीस मुसलमान थे, और जो बाकी जो थे वो भी मुसलमानों से पढ़े हुए थे, जो गैर मुस्लिम थे और मुसलमानों के इदारों में पढ़े हुए थे। तो ऐसे उन्होंने लिया। लेकिन उसके बाद फिर जब इस इल्म को छोड़ दिया, जिसको अल्लाह ने सबसे पहले ये वही की थी, सबसे पहले ये आया था कुरान पढ़ो, इल्म हासिल करो। ये नहीं कहा, क्योंकि हमारा सबसे पहले कुरान का मौजू क्या है, अकीदा, तौहीद, शिर्क ना करें आप, इस पे निजात है। लेकिन वो आयत नहीं भेजी अल्लाह ने, सबसे पहले जो भेजा वो भेजा कि इल्म सीखो, इल्म तुम्हारे पास में आ जाएगा तो फिर तुम खुद ही समझ जाओगे, तुम खुद शिर्क नहीं करोगे, तो उसके रब को तुम जान लोगे वो रब कौन है। वो कब मालूम पड़ेगा? तब आपके पास इल्म होगा। इल्म नहीं है तो फिर आपको पता ही नहीं चलेगा कि वो रब कौन है, क्या है। तो सबसे पहले तो इल्म हासिल करो। तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके बताया और असलाफ ने भी किया, इसलिए वो इतने आगे पहुंच गए और वो साइंटिस्ट भी वही थे। और हमारी हालत तो ये है कि सब छोड़ दिया। तो आज ये है कि सबसे ज़्यादा रिपोर्ट्स हमारी निकलती कि अगर दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा पस्ती में पड़ी हुई कौम है तो मुसलमान, सबसे ज़्यादा कम पढ़े लिखे लोग हैं तो मुसलमानों के अंदर है, सबसे ज़्यादा कॉलेज तक नहीं पहुँचते वो मुसलमान हैं, उनकी तादाद सबसे ज़्यादा कम है, और जहालत में सबसे ज़्यादा आगे है वो भी मुसलमान। तो ये सब अब सिर्फ ये रह गया इस्लाम उनके लिए क्या हो गया कि झंडे, नारे और जुलूस, इसके अलावा कोई इस्लाम के पास बचा नहीं था, सब ये चीज़ें रह गई। और जो कुछ जिक्र के नाम पे बचा कि जिक्र करना था, तस्बीह पढ़नी थी, तो वो भी ख़त्म करके और वो जगह नातों ने ले ली। और नात के अंदर भी अच्छी कोई नात नात भी उसके अंदर वो भी कि दो तीन मौजू बस, मदीने की गलियाँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आला उला, बस दो तीन मौजू। वो इतनी सारी अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी की सीरत पढ़ी हुई, शायर वो भी भूल गए, वो भी नहीं लिख रहे, तो नात ही पढ़ रहे, लेकिन कम से कम वो दूसरी सिफात का भी जिक्र करते हैं। अब ये है कि ये हमारी हालत हो चुकी है कि हमने क्या किया कि मदरसों को और स्कूल को दोनों को अलग कर दिया।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दीन की दावत, दीन उनके पास था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, वो सहाबा को सिखा रहे। वो कैदी आए तो उनसे कहा कि तुम इनको दुनिया का पढ़ना सिखाओ। तो उसी मस्जिद नबवी के अंदर वो भी सिखा रहे हैं और उसी मस्जिद नबवी के अंदर दुनियावी इल्म भी सिखा जा रहा है। अब हमने क्या किया, मदरसे को अलग कर दिया और स्कूल को अलग कर दिया। अब ये हो गया उसके अंदर कि जो मदरसे से निकला वो मस्जिद के अंदर जाके बैठ गया, वो इमाम बन गया, आलिम बन गया। अब वो बाहर निकलने को तैयार नहीं दुनिया के अंदर, तो दुनिया के मसाइल हल नहीं हो रहे, लोग दुनिया से लड़ रहे, वो काम क्या करे क्या नहीं करे, आलिम को पता ही नहीं वो कि इसके इसका मसाइल का हल कैसे करे, उसको पता ही नहीं, इल्म नहीं उसके बारे में, तो बाहर नहीं निकल रहा। अब जो स्कूल चला गया तो वो मस्जिद के अंदर नहीं जा रहा, वो बोले क्या फ़ायदा क्या है जाने से, मिल तो कुछ नहीं रहा। तो ये हमारी ऐसी हालत हो गई कि दोनों कॉम्बिनेशन हमने बनाया ही नहीं, तो आज सब दूर से हम दूर हैं। लेकिन असलाफ हमारे पास जो असलाफ थे तो सबके उनके पास दोनों चीज़ थी, दुनियावी इल्म भी और दीनी इल्म भी था। अब उसके बाद में फिर हमारी हालत ये है, और उसके बाद अब फिर जो बेचारे काम करते हैं ना दाई, वो दुनिया के सामने इस्लाम ले जाते हैं, लोगों को बताते हैं कि देखो इस्लाम ऐसा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये थे, देखो कुरान में कैसी बेहतरीन बेहतरीन बातें लिखी हुई है, उसके सामने ये अमन का दीन है, ये जो है इस्लाम का पैगाम ऐसा है, ये सब इंसानियत को ऊपर उठाने के लिए, सब इंसानियत की बात करता है, ये सब बताते हैं उसको। तो वो क्या करता है कि वो फिर वो बोलता है कि ठीक है किताब में तो लिखा है, लेकिन यह है कि वो वो देखता किधर है, फिर वो देखता मुसलमानों की तरफ, बोले अमन की बात कर रहे हैं, बंदूक तो सब इन्होंने उठा रखी, तो फिर ये रह गया अमन वाला दीन। अखलाक की बात कर रहे हैं, मोहल्ले में जाओ तो कान में उंगलियां डाल के जाना पड़ता है, नई नई गालियां तो वहीं ईजाद होती है इनके यहाँ पर मोहल्ले के अंदर। और फिर वो अब वो दुनिया के सामने ले जा रहा है बेचारा दाई मेहनत करके, तो वो मुसलमानों को देख रहा, बोले हाँ देखिए हमारे मोहल्ले में रहते हैं, तुम्हारे किरदार अखलाक देख रखे हमने, रात को लड़ने लग जाते हैं उठ के दो बजे भी, कोई भरोसा नहीं इनका। हेडपम्प पे पानी भरने आते हैं, हेडपम्प पे एहसान करते हैं, हर दो चार दिन में तोड़ देते पूरा, ये मुस्लिम मोहल्ले की हालत। तो ये सब हालत हो रही है। तो फिर हाँ आदमी किसी को बताएंगे, लाख बताएं तो फिर वो मानेगा थोड़ी कि क्या है। एक एक वाकया भी है, दो इंटरनेशनल खिलाड़ी, एक पाकिस्तान के इजमामुल हक और एक ब्राइन लारा, अनवर सुहेल अनवर, और ये एक बार उन्होंने कहा कि यार पाकिस्तान में थे वो, तो उन्होंने ब्राइन ने बोला इसको दीन की दावत देते ब्राइन लारा को। तो इजमामुल हक ने किया कि लाओ उसको बुला के लेकर आओ, या के लेके आओ, क्लब में बैठे थे, उन्होंने कहा बोले इसको दीन समझाते हैं, फिर ही बैठे। तो ब्राइन लारा को लेकर आए, उन्होंने उसको दीन पेश किया कि ऐसा है, ये है, अमन है, ये पूरा उन्होंने पूरी अच्छाई थी दीन की बताई। तो उसने क्या, उन्होंने क्या शायद ध्यान से सुन रहा था, उन्होंने सोचा कबूल कर ले, शायद इसी ध्यान से सुन रहा है, पूछ भी रहा। जब वो उठा वहाँ से, ब्राइन लारा उठ के फिर गया, वो बोले बात तो तुम्हारी अच्छी है, सब लिखा हुआ भी अच्छा है, सब बढ़िया, लेकिन तुम मुसलमानों में नज़र नहीं आता है, ये कहकर चला गया।
तो असल क्या है कि हमारे पास में किरदार ही नहीं बचा, तो हम कितना ही पेश करें तो देखेगा तो उनको अमल में नज़र नहीं आ रहा, तो इसकी वजह से फिर लोग इसको कबूल नहीं करते। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में पहली वही आई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको नाफिज किया लोगों को इल्म के लिए, और इल्म की कितनी हदीसें सब जानते, वापस रखने की तफसीलात की ज़रूरत नहीं, कुरान में भी इसके लिए उभारा गया। और फिर दूसरी वही आई सूरह मुदस्सिर, या अय्युहल मुदस्सिर कुम फ़अंज़िर, के नबूत की जिम्मेदारी उठाने वाले, उठो और जिम्मेदारी लेके डराओ लोगों को जिसमें वो लगे हुए हैं, जिस चीज़ों के अंदर लगे हुए गाफिल आखिरत से, तो उनसे उनको डराओ। तो इंसानियत सिसक रही है, बर्बाद हो रही है, तो अंजाम से खबरदार कर दो उनको। वह रब का फ़कब्बिर, और अपने रब की बड़ाई बयान करो। अब बड़ाई बयान करना मतलब ये नहीं कि बस मस्जिद के कोने में बैठ गए और अल्लाह अकबर अकबर सुबहान अल्लाह, अल्लाह बढ़ाए अल्लाह बढ़ाए, ये बड़ाई बयान करना नहीं। बड़ाई बयान करना अल्लाह की ये है कि उसके बारे में लोगों से तज़किरा करो, उसकी अजमत, उसकी बड़ाई, उसकी शान, उसकी किबरियाई लोगों के सामने जा जाकर पेश करो, इसको बोलते बड़ाई का। खाली बैठ के नहीं कि तस्बीह लेकर बैठ गए और अब इलेक्ट्रॉनिक आ गई तो वो खिट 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 करते रहे, अब तो मोबाइल के ऐप भी आ गए, उंगली मारते रहो, काउंटिंग होती जाएगी, तो वो नहीं है। यह है कि उसकी बड़ाई बयान, उसकी जो है अजमत बयान करो लोगों के सामने, वो बयान करो तो ये बड़ाई करना। तो ऐसा करोगे तो फिर अमल से जाहिर हो, करो भी और अमल से जाहिर हो कि हम सब उसके मानने वाले हैं जो पालने वाला है और हम भी लोगों को पालते हैं, वो देने वाला है हम भी लोगों को देते हैं, वो मदद करने वाला है हम भी लोगों की मदद करते हैं, वो बेसहारों का सहारा बना है हम भी बेसहारों के सहारा बनते हैं, वो नबी जिनको भेजा गया था yateem ओ का सहारा बनने के लिए हम भी yateem ओ का सहारा बनते हैं। अमल से जाहिर होना चाहिए तो फिर ये कामयाब है, नहीं तो फिर खाली कहते रहे कि ऐसा है ऐसा है, तो फिर वो तो फिर ऐसी वो तो दुनिया में बहुत जनों ने लिखी अच्छी बातें, लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं हुई कभी। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा ने, हमारे असलाफ ने उसको इम्प्लीमेंट करके बताया है, तो वो चीज़ इसमें होनी चाहिए। तो फिर बात है वह सियाबका फ़ताहिर, वो सबको पाक करो जो गंदगी में पड़े हैं लोग, उनको पाक करो। लोगों को जो शिर्क की बीमारी है जिसके अंदर वो हैं तो उससे उनको निकालो, और लोगों को बिना बदले के दो, इन पर एहसान एहसान करो, लेकिन उससे बदला ना चाहो। किसी को कुछ दिया लिया, कुछ अच्छी बात बताई तो उसका बदला ना चाहो। बदला किससे चाहो? अल्लाह से, वो देगा बदला। लोगों से बदला ना चाहो और अपने रब की राह में सब्र करो, क्योंकि अब जब ये सारी चीज़ें तुम पहुंचा दोगे लोगों के पास में, ये सब अब तुम्हारे पास में फिर तकलीफ़ें भी आएंगी, आजमाइश आएंगी, तो फिर क्या करो? सब्र करो। सब्र कौन सा? कुरान वाला सब्र, उर्दू वाला नहीं। उर्दू वाला तो सब्र यानी कि फिर बैठ जाओ, दावत दे दी, अब लोग मार वो आने गए ऊपर चढ़ गए तो घर में बैठ जाओ दुबक के, अब नहीं देनी दावत, वो नहीं। कुरान वाला सब्र, कुरान वाला सब्र है कि लगातार कोशिश में जब चलते चले जाना, इस्तिकामत हासिल करना, फिर जम जाना, फिर फेल हुआ फिर कोशिश करना, उसको बोलते सब्र। कुरान का सब्र है वो। तो फिर उसमें लगातार तुम लगे रहो, कोशिश करते रहो।
तो ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहला प्रोग्राम अल्लाह ने दिया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है पहला खिताब उनसे था। अब ये हम पढ़ रहे हैं, जो पढ़ रहा है कुरान उनसे खिताब, तो उसको भी ये सारे काम करने जो दिया। अब तो सबसे पहले तो कि पहले तो इल्म हासिल करो, और ये इल्म हम तक पहुंचा है, दीन का इल्म पूरा का पूरा पहुंचा है, असलाफ ने पहुंचा है उसको मेहनत कर कर, और ये कैद होने से ही पहुंचा है, लिख कर पहुंचाया। अगर लिखा हुआ नहीं होता तो हम तक नहीं पहुंचता, क्योंकि जुबान के अंदर तो हमेशा से गड़बड़ होती आई। जो भी ओरल जितने भी धर्म थे दुनिया के अंदर सब में बिगाड़ हो गया। जो लिख के पहुंचा वो इस्लाम पहुंचा, और ये लिख के पहुंचा तो ये महफूज है। और लिखने से ही इंसान तरक्की करता है, नहीं तो हर आदमी अगर लिखने और कलम नहीं ईजाद होती और आदमी लिखने वाला नहीं होता तो हम बहुत सारी चीज़ों से आज महरूम रहते। हो सकता है कि हम अभी तक बैलगाड़ी में ही चलते रहते, हवाई जहाज भी नहीं आते हमारे पास, क्योंकि हमारे इल्म हमारे पास में जिस आदमी ने बैलगाड़ी ईजाद की, बैलगाड़ी तक का इल्म लिख के चला गया। अब दूसरा आया तो वहाँ से शुरू कर रहा है तो उसने कार बना ली, तीसरा आया तो कार से शुरू कर रहा है तो उसने ट्रेन बना दी, क्योंकि ट्रेन तक का इल्म लिखा हुआ था। अब वो ट्रेन के वहाँ से शुरू करा तो पानी का जहाज बना दिया, वहाँ से उड़ने का जहाज बना दिया। अगर लिखना नहीं होता तो वो बैलगाड़ी की बैलगाड़ी ले जाते, उससे आगे नहीं बढ़ते। तो ये तरक्की करने की चीज़ है। इसीलिए हमको अल्लाह ने शुरू में ही फरमा दिया, पहली आयत दी दी कि लिखो, इल्म हासिल करो, पढ़ो अपने रब के नाम से और कलम से जिसने तुमको पढ़ना सिखाया। तो इल्म हासिल करें, रब की बड़ाई और अजमत और महानता ये सब तभी बयान कर सकते हो जब आपके पास में इल्म हो। और वैसा करो कि सबको मालूम हो जाए, और जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन जो थे तो उनके करके चले गए। अब ये कार्य रिसालत बाकी है, और ये उनका काम है जो अपने आप को उम्मती कहते हैं, और उनका और ज़्यादा काम बढ़ जाता है जो दावे करते हैं कि हम जो है अल्लाह के रसूल को सुन्नत को जो है उसको अपनाने वाले हैं। और फिर कुरान में फिर अल्लाह ने कहा कि जो तुम दावे कर रहे हो कि हम उम्मती और हम अल्लाह के रसूल की सुन्नत को अपनाने वाले, तो उनसे कहा कि तुम में से एक जमात होनी चाहिए जो लोगों को बुराई से रोके और नेकी का हुक्म दे। जमात बना के तुमको इकट्ठे होकर उसको काम करना है और नबी के मिशन को आगे बढ़ाना है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद करने वाले थे, देने वाले थे। अब हम भी देने वाले बने, नहीं दें तो फिर हमारी बात फिर कैसे कोई मानेगा, कोई हमारी दावत कैसे कबूल करेगा? क्योंकि देने वाले को पसंद करता है दुनिया के अंदर कोई, हर कोई, लेने वाले को पसंद नहीं करता। तो आप देने वाले बनेंगे तो फिर उसके बाद लोग जो है फिर आपकी दावत को कबूल करेंगे। लेकिन यह है कि खालिस देना है, अल्लाह ने कुरान में कोई कंडीशन नहीं बताई, आपको देना है। अब कुछ लोग देते हैं लेकिन बंद कर देते हैं, वो बंद करते हैं क्या, बल्कि दूसरों को भी रोक देते हैं कि तुम भी मत दो। तो फिर आप दे रहे हैं और अल्लाह के लिए देना नहीं हुआ, फिर आप दूसरे उसको देख रहे हैं कि यार इसको दिया और इसने ये गलत इस्तेमाल कर लिया, फला कर लिया। आपका काम देने का था, उसने जो करा वो उसकी मर्जी, आपको देना है, अल्लाह के लिए देना है। तो फिर अगर नहीं करेंगे तो फिर ये तो फिर बदला चाह रहे हैं आप उससे कि आपने दिया तो वो आपके हिसाब से चले, तो आप एहसान जता रहे हैं उसके ऊपर कि हम तेरे को दे रहे खाने को तो तुम्हारी बात मान, हम कह रहे हैं आपको तो हम तेरे को खाने के लिए दे रहे तो हमारा दीन को कबूल कर, हमारे मनस पर आ जा। तो ये तो फिर क्या हुआ, अल्लाह के लिए क्या हुआ, तो आपके लिए दे रहे हैं आप। ये अल्लाह के लिए देना है, खालिस अल्लाह के लिए देना है, तो फिर वो बदला अल्लाह देगा। तो रिजल्ट है अल्लाह के पास में, वो रिजल्ट हमको उससे लेना है। और नहीं यहाँ पर नहीं भी मिला तो वो आखिरत में देगा, वो बड़ा चढ़ा कर हमको देगा। तो ये करोगे तो फिर रिजल्ट ना मिले तो फिर नहीं भी ना मिले तो फिर सब, यानी लगातार कोशिश करते रहो, फिर वो इस्तिकामत पर जम जाओ। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिदायत लाए थे और अब ये हिदायत लोगों तक पहुँचाना हमारी बारी है। अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए मुसलमानों को उठाना चाहा और मुसलमानों के ज़रिए दुनिया को उठाना चाहा। ये अल्लाह का मिशन था कि रसूलों के ज़रिए मुसलमानों को उठाए और मुसलमानों के ज़रिए दुनिया को उठाए, ये मिशन था। लेकिन बस ये ना हो कि फिर थोड़ा सुना पढ़ा और बैठ गए और फिर हम आगे ना बढ़े, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि ये दोनों वही इनकलाबी वही है, और ये आई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकलाब लेकर आए, सहाबा इसके अंदर इनकलाब लेकर आए। तो नबी लाए थे, अब ज़्यादा वक्त नहीं लिया उन्होंने, तेईस साल का अरसा लिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। वो तेईस साल में इतना बड़ा चेंज होना, ये पूरे आप हिस्ट्री पढ़ जाएंगे कहीं नहीं मिलेगा इस तरह से चेंज होना कि सब कुछ बदल जाना, लोगों के अखलाक, किरदार, सब कुछ, लिबास, हर चीज़ को बदल देना, फितरत लोगों की चेंज कर दी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तीस साल के अरसे में उन्होंने किया, दीन पहुंचा दिया। और फिर सहाबा ने क्या किया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना, ये जो अरब था, अरब के अंदर पूरा पहुंचा दिया। फिर सहाबा ने तीस साल के अंदर खुलफ़ाए राशिदीन ने पूरी दुनिया के अंदर पहुंचा दिया। हज़रत उमर और हज़रत उस्मान के दौर के अंदर पूरी दुनिया के अंदर पहुंच गया था दीन। यानी बची कितनी थी? पच्चीस से तीस परसेंट बची थी। अब ये पच्चीस से तीस परसेंट जो बची ये किसकी बारी थी? ये मुसलमानों की बारी थी। वो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असाब जो कर गए वो तो सत्तर पचहत्तर परसेंट कर गए थे। अब ये बचा था, मुसलमानों को करना था। लेकिन ये है कि चौदह सौ साल हो गए, वो इतने कम अरसे में कर गए, लेकिन चौदह सौ साल हो गए, हम पच्चीस परसेंट पूरा नहीं हुआ आज। बल्कि क्या हो रहा है कि दूसरे बढ़ते चले जा रहे हैं, हम घटते चले जा रहे हैं, ये हालत हो गई। तो हमें क्या डर है, जिस हमें डर क्या है फिर हमको पहुंचाने से? या तो फिर हमारा यकीन मुकम्मल नहीं है, ईमान पूरा नहीं है। क्योंकि जो रब ने उनकी मदद की थी और दुनिया में जिनको उठाया था, आज भी वही रब, रब बदला नहीं है और ना कभी बदलेगा, रब तो वही रहना है। तो उनकी मदद की तो आपकी मदद भी करेगा वो।
उसमें तब्दीली नहीं होनी। तो हम वैसे हो जाएंगे तो फिर वही होगा जो उनके साथ हुआ। उसूल अल्लाह का वही, उसूल अल्लाह ने वही रखा है। तो आज भी जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ता ढूंढा तो मिला, हम ढूंढेंगे हमें भी मिलेगा। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बता के गए, तो कुछ करने वाले होंगे तो इनकलाब आएगा, नहीं तो फिर बैठे तो बैठे ही रह जाएंगे। बैठे चौदह सौ सालों से हम पच्चीस परसेंट को कवर नहीं कर पाए, दूसरे बढ़ गए, देखिए पूरी दुनिया पर हम थे, तो दूसरे छाते चले जाएंगे और दुनिया के अंदर अंधेरा छाता चला जाएगा। और इसलिए जिनके पास टार्च है, रोशनी है, नूर है, हिदायत है, यानी सब कुरान, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, जिनके पास ये सब चीज़ें, तो अब फिर वो क्या टार्च को बंद करके दौड़ रहे और दुनिया उनके पीछे दौड़ रही। और अगर टार्च नहीं जलाएंगे और लोगों को रास्ता नहीं दिखाएंगे तो वो तेज़ी से बढ़ेंगे और उसको कुचल कर निकल जाएंगे। फिर नूर भी उसके पास ही रह गया, और हो सकता है कोई उसको उठा के ले जाए और ये भटकता फिरे और वो उसकी रोशनी से फ़ायदा उठा ले, लेकिन ये तो कुचला गया, फिर वो तो फ़ायदा उठा जाएगा लेकिन ये कुचला जाएगा। तो जिसके पास जितनी सलाहियत है वैसा वो काम करे अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, और कुछ नहीं कर सकता है जिसमें सलाहियत नहीं है तो करने वालों को साथ दे, ये भी है, उसकी भी बरोबरी नेकी लिखी जाएगी। जैसे सहाबा जंग में जाते थे तो एक बार सहाबियात ने शिकायत की, हालांकि कुरान के अंदर भी अल्लाह ने फरमाया और हदीसों के अंदर भी मिलता है कि जो मजबूरी की वजह से नहीं जा पाए जंग के अंदर उनको भी इतना ही सवाब है जो जो यहाँ बैठे हैं और वहाँ पे, क्योंकि इनके पास सवारी नहीं थी, इनके पास हथियार नहीं थे, तो ये जा नहीं पाए, तो बैठे बैठे भी इतना सवाब है जो जंग में लड़ रहे हैं। ये अल्लाह के रसूल हदीस में भी फरमाया, कुरान के अंदर भी मिलता है। एक बार सहाबियात ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो सहाबा हैं ये तो जंग पर चले जाते हैं, बाकी में तो हम बरोबरी से इबादत हम भी कर रहे हैं, लोगों की मदद हम भी कर रहे हैं, भूखों को खाना हम भी खिला रहे हैं, तमाम काम हम भी कर रहे हैं, बच्चों की तरबियत हम भी कर रहे हैं, लेकिन ये जंग के अंदर तो ये चले जाते हैं तो हमसे नेकी कमा जाते हैं, हम घर बैठी रह जाती है, तो ये तो बढ़ जाएंगे फिर नेकी के अंदर। या शायद उनको वो शक होगा कि फिर वो तो जब वहाँ चले जाएंगे जन्नत के अंदर तो वो तो लेवल के हिसाब से वहाँ पे अल्लाह निकाह कराएगा वापस, तो हमारा तो लेवल नीचे रह जाएगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम घर पर बैठी रही और सब्र करती रही उनके वहाँ पर लड़ने पर और बर्दाश्त करती रही इस दूरी को, या वो जहाँ शहीद हो जाए उसको तुमने बर्दाश्त कर लिया, तो फिर तुम्हारा भी वही है कि वो वहाँ लड़ रहे हैं, वो इतना जवाब सवाब उनको मिलता है, इतना सवाब तुमको मिले बैठे बैठे मिले। तो अल्लाह के यहाँ की अता में बंद नहीं लगा, वो सबको देता है। तो यह है कि हम कुछ करें और नहीं कर सकते तो फिर करने वालों का साथ दें, उनका साथ देंगे तो इतना ही हमको उसमें फ़ायदा मिलेगा। और दुनिया को लीड करने वाले बने, आगे बढ़ने वाले बने, तब जाके फिर इताअत होगी और फिर कुछ बदलाव आएगा। और फिर सोच, सबसे पहले सोच बदलनी होगी, नहीं तो फिर कुछ भी नहीं, बदलाव नहीं आने वाला। तो सोच बदलो। ये अल्लाह ने यह फरमाया सूरह रात सूरह नंबर तेरह आयत नंबर ग्यारह में अल्लाह फरमाता है कि इन्ना अल्लाह ला यग़ैयिरु मा बी कौमिन हत्ता युगैरू मा बी अनफुसिहिम, कि अल्लाह उस कौम की हालत तब तक नहीं बदलता जब तक, अब हमारे यहाँ तर्जुमा अक्सर ये होता है कि जब तक कि वो खुद की हालत ना बदल ले। अनफुसिहिम नफ्स को कहा जाता है, सोच को कहा जाता है कि जब तक अपनी सोच ना बदल ले तब तक उसकी हालत नहीं बदलेगी। सबसे पहले सोच बदलनी होगी, और सोच वो रखनी होगी कि वो सहाबा और जो उन्होंने किया था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो वही रब आज भी है, वही रब हमेशा रहने वाला है। तब उसने जो किया था उनकी मदद मदद की थी फरिश्तों के जरिए से, तुम वैसा करोगे तुम्हारी भी मदद करेगा। जहाँ जहाँ उनको तकलीफ आई अल्लाह ने जहाँ जहाँ से उनको बचाया था, जहाँ उनको फतेह दे दी तुमको भी फतेह देगा। अगर तुम वैसा ही ईमान रखो जैसा वो ईमान लाए थे और वैसे ही तवक्कुल करो जैसा उन्होंने किया था, तो वही होगा कि तुम भी तीन सौ तेरह होंगे और वो हज़ार होंगे तो तुम भारी होंगे उसके ऊपर। लेकिन वैसा होगा तो, और नहीं होगा तो फिर हमारे लिए तो छोड़ा ही कितना था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और खुलफाए राशिदीन ने, छोड़ के तो पच्चीस परसेंट गए थे, और उन्होंने सिर्फ तीस साल और तेईस साल तिरपन साल के अंदर वो पूरी दुनिया के अंदर पहुंच गए, और हमारे पास में चौदह सौ साल हो गए और हम और घटते चले जा रहे हैं बजाय बढ़ने के। और जो बढ़ भी रहे हैं तो सिर्फ पॉपुलेशन में बढ़ रहे हैं और कुछ भी नहीं बढ़ रहे हैं। तो वो जो लोग लिखते हैं मुसलमानों के बारे में कि सिवाय बोझ के कुछ नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं देते। और अगर हम फ़ायदा नहीं देंगे तो कुरान में अल्लाह ने सूरह राद में ही फरमाया है कि जो दुनिया के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता है तो वो दुनिया में बाकी नहीं रहता। अल्लाह ने वहाँ एक सोने की, जो सोने को जब साफ किया जाता है उसकी मिसाल देकर फरमाया कि उसमें सोना खरा रह जाता है और जो झाग रहता है उसका जो गंदगी रहती है वो उड़ जाती है झाग बनकर, तो वो जो फ़ायदेमंद नहीं था वो चला गया, ख़त्म हो जाता है, उसको उठा लिया जाता है, और जो फ़ायदेमंद चीज़ होती है वो यहाँ पर रहती है। तो हम भी अगर फ़ायदेमंद होंगे लोगों के तो हम जो दुनिया में रहेंगे, और अगर हम लोगों को फ़ायदा नहीं पहुँचाएंगे तो फिर अल्लाह हमको भी यहाँ से मिटा देगा। और कुरान में अल्लाह ने वार्निंग दी है बार बार कुरान के अंदर कि अगर तुमने हमारी बात नहीं मानी और हमारा काम नहीं किया तो हम दूसरी कौम लेकर आएंगे। और दूसरी कौम लाने का तरीका ये है अल्लाह का कि दूसरी कौम जब भी अल्लाह लाता है तो पहली कौम को ख़त्म कर देता है, वो जो नई कौम आती है उसके ज़रिए से उसको मिटा देता है, हटा देता है। और ये हमारे तारीख में हुआ है। आज ये हिंदुस्तान के अंदर हमारे पास दीन पहुंचा है, तो ये हमारे यहाँ दीन वो ज़्यादा जो दीन पहुंचा है वो उनके ज़रिए पहुंचा है, जो बगदाद के अंदर तातारियों के ज़रिए जो ख़त्म कर दिए गए, उसके बाद फिर वो ईमान लेकर आए। और ये जितने थे मुग़ल वगैरह सब उन्हीं के नस्लों से थे जो हमारे यहाँ ज़्यादा तादाद जो हमारी फैली यहाँ, तो उसके ज़रिए से फैला। तो उन्हीं के ज़रिए फिर तो हम फिर अगर इसलिए बैठे रहें कि ठीक है ये सारे के सारे हम जितने भी हैं बीस पच्चीस करोड़ तादाद पे भी फ़ख्र है हमको कि सेकंड लार्जेस्ट मुल्क है दुनिया का, इंडोनेशिया के बाद सबसे बड़ी तादाद यहाँ पर है। तो फिर ये भी याद रखें कि आप ये चाहते हैं इसलिए बैठे रहें कि फिर अल्लाह चाहे तो ऐसा करे कि यहाँ की कौम के ज़रिए हमको ख़त्म करे, और वही हालात लग रहे हैं ऐसे जिस तरह से हम पर जो घेराव होता जा रहा है कि यही होने वाला है कि हमको पूरा अल्लाह साफ़ करवाएगा यहाँ से और फिर इनको हिदायत देगा। और उसके आसार भी मिलते हैं हमको हदीसों के अंदर, उनके आसार भी मिलते हैं कि एक कौम आएगी, एक हदीस में आता है कि एक कौम आएगी जो अपनी किताब पाएगी, अपने सहीफे पाएगी और अपने सहीफों से सीख कर फिर ये अल्लाह की किताब की तरफ आएंगे और फिर वो ईमान वाले होंगे और वो तुम जैसे नहीं होंगे। तो उसके भी हमको आसार मिलते हैं। और ये बदलाव यहाँ पर एक दिन चेंज आना है हिंदुस्तान के अंदर, ये सबसे बड़ा बदलाव होगा दुनिया के अंदर। ये पूरी की पूरी कौम यहाँ हिंदुस्तान की एक दिन इस्लाम में आना है, लेकिन ये आएगी तो आना तो है, और आना ही है वैसे तो पूरी दुनिया के अंदर आना है, पूरी दुनिया के अंदर एक दिन इस्लाम को नाफिज होना है। लेकिन फिर हम क्यों अपने आप को हलाक करके फिर लोगों को लाएं? तो उससे पहले कोशिश करें, कोशिश के अंदर नहीं कुछ भी हुआ तो कम से कम कोशिश करने वालों के अंदर नाम तो होना चाहिए। एक वाक़ये के साथ मैं इसको मैं ख़त्म करता हूँ कि एक जंगल में आग लग गई, सारे के सारे जानवर भाग गए, सब चले गए, खाली उसके अंदर एक चिड़िया थी छोटी सी, उसके कुछ अंडे रखे थे। तो उसने कहा कि अब मेरे अंडे बच्चे जल जाएंगे, तो वो समुद्र से लाकर चोंच से पानी ला ला कर उसमें डालती आग के अंदर। जंगल की आग तो बहुत खतरनाक होती है, तो वो ला रही वो डाल रही ला रही। दूसरे परिंदों ने उसको देखा, बड़े परिंदे निकले, बोले क्या बेवकूफ़ हो गई, तो उसमें पानी डाल रही है, वो नीचे भी नहीं जा रहा, वैसी हवा में उड़ जा रहा है, एक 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 बूंद ले जाके जा रही है। तो बोले तुम सब भाग गए, लेकिन मैं ये चाह रही हूँ, मुझे मालूम है कुछ भी नहीं होगा मेरी इसमें चोंच में पानी ले जाना से, लेकिन खाली मैं इतना चाह रही हूँ कि जब ये तारीख लिखी जाए, ये इतिहास लिखा जाए, तो कोशिश करने वालों में मेरा नाम हो, भागने वालों में नहीं। तो ये ना हो कि फिर आखिरत में हम पहुँचे तो वो चाहे जो हो, लेकिन कोशिश करने वालों में हमारा काम, ना कि कि जी छुड़ा के जो भागने वालों में से। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।